हेलो स्टुडेंट हमारी कक्षा आंठ की इकाई नंबर थ्री हेलो स्टुडेंट हमारी कक्षा आंठ में जो तीन नंबर का कावे दिया गया है उसका नाम है बत बाटो इंसान को और जिसके कवी है वीनय महाजन इस कवीता में वीनय महाजन जीने मनुश्य को मिल जुलकर रहन की प्रेणा दि है मनुश्यों को किसी भी वीद्भाव में नहीं पढ़ना चाहिए और सबी वीद्भाव को भुला कर एक्ता की द्रश्टी से हमें संसार को देखना चाहिए तो यह प्रकृति भी हमें निरंतर यही उपदेश देती है इस कविता में एकता मिल जुलकर रहना समानता अधि मुल्ले समाविष्ट है तो कविता को हम पढ़े और समझे इसके पहले उसे कौनसे राग में हम गा सकते हैं और ये समदने के लिए हम एक छोटा सा वीडियो देखते हैं क्योंकि वीडियो देखने के बाद आप इसे अच्छी तरह से पता चल जाएगा तो चलो देखते हैं वीडियो मन्बिर मस्जिद गिरिजाघर ने बात लिया भगवान को मन्बिर मस्जिद गिरिजाघर ने बात लिया भगवान को धरती बाटी सागर बाटा धरती बाटी सागर बाटा मत बाटो इसान को मन्बिर मस्जिद गिरिजाघर ने बाट लिया भगवान को अभी राहतों शुरू हुई है मन्जिल बैठी दूर है अभी राहतों शुरू हुई है मन्जिल बैठी दूर है उजियारा महलों में बन्दी हर दीपक मजबूर है मिलान सूरज का संदेशा हर गाती मैदान को धरती बाती सागर बाटा मत बाडो इंसान को अभी हरी भरी धरती है उपर नील वितान है अब भी हरी भरी धरती है उपर नील वितान है परन प्यार हो तो जग सुना जलता रेगी स्तान है अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चटान को अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चटान को धरती बाटी सागर बाड़ा मत बाडो इंसान को साथ उठे सब तो बहरा हो सूरज का हर द्वार पर हर उडास आवन का हक हो खिलती हुई बहार पर रोंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुसकान को रोंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुसकान को धरती बाटी सागर बाड़ा मत बाड़ो इंसान को मंदिर मस्जिद गिरजा भर रे बात लिया भगवान को घरती बाटी सागर बाड़ा मत बाड़ो इंसान को मत बाड़ो इंसान को मत बाड़ो इंसान को झाल झाल